चलिए अब हम अन्य विविध प्रकार के कोशिका अंगकों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। कोशिका अंगक कोशिकाओं में ही होते हैं और वे अपनी संरचना और कार्य में थोड़े भिन्न होते हैं। कोशिका के सामान्य कार्यान्वयन के लिए उनमें समन्वय होना जरूरी होता है। गुणसूत्रों में एक और महत्वपूर्ण संरचना होती है जिन्हें जनुक कहा जाता है। जनुक जीवों की आनुवंशिक इकाई होते हैं। ये एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वंशानुक्रम के लक्षणों को पहुंचाने का कार्य करते हैं, अर्थात अभिभावकों से बच्चों तक पहुंचाने का काम। आप इसका संबंध विरासत में पाई गई धन दौलत इसके साथ कर सकते हैं, अर्थात वे संपत्ति जो हमारे पूर्वजों से हमारे अभिभावकों तक आई और आगे उनके बच्चों को मिलने वाली है। अब आपको आनुवंशिक इस शब्द का अर्थ समझ में आ गया होगा। जीव शास्त्र में वे जनुक होते हैं जो विरासत के रूप में एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचते हैं। साथ ही सजीवों के लक्षणों को निश्चित करने का काम भी जनुक करते हैं। जैसे मानवों के मामले में आंखों का रंग, त्वचा, बालों का प्रकार, बुद्धिमत्ता आदि, ये सारी बातें जनुकों द्वारा निश्चित होती हैं। चलिए अब हम केंद्र के कार्य देखते हैं। ये सारे कोशिकागत कार्यों के लिए केंद्र के रूप में काम करता है, जिसमें कोशिका विभाजन भी सम्मिलित है। ये कोशिका के डीएनए की संग्राहक होती है। आनुवंशिक सामग्री को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संक्रमित करने के कार्य में इसका सहभाग होता है। अब हम इसकी संरचना किस प्रकार की होती है ये समझते हैं। गोल्गी पिंड चपटी थैलीनुमा पुटिकाएं होती हैं जो एक दूसरे पर रची जाती है। उन्हें आंतरद्रव्य जालिका के समान चकनी कला होती है जिनमें राइबोसोम्स नहीं होते हैं। सामान्यतः एक के ऊपर एक इस प्रकार से आठ पुटिकाएं रची होती हैं। वैसे इससे अधिक भी हो सकती हैं। पुटिका के किनारों पर नलिकाओं और गोलीय पीठिका का एक जटिल जाली होती है। पुटिका के ढेर के दो छोर या मुख होते हैं। एक होता है सिस या गठन करने वाला मुख या निर्मित क्षम भाग, और दूसरा होता है ट्रांस या परिपक्व भाग। ये दोनों मुख एक दूसरे से बहुत भिन्न होते हैं। गठन या सिस वाले मुख पर जो थैलीनुमा रचना होती है वो आंतरद्रव्य जालिका से संबंधित होती है। परिपक्व या ट्रांस मुख पर जो थैलीनुमा रचना होती है वो मोटाई में प्रकीर्णवों की सामग्री के बारे में और गोलीय पीठिका के गठन के मामले में पहली वाली पुटिकाओं से पूर्ण रूप से भिन्न होती है। चलिए अब हम गोल्गी पिंड द्वारा लाने ले जाने की क्रिया किस प्रकार की जाती है इसे विस्तार से समझते हैं।
इस प्रकार अंततः कोशिका सामग्री वहन के अलावा गोल्गी काय आंतर्द्रव्य जालिका की मदद से एक अन्य महत्वपूर्ण कार्य करती है। प्यारे बच्चों, अब हम सब मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं और आप ये भी जानते हैं कि अधिक इस्तेमाल से मोबाइल की बैटरी या कहें शक्ति यदि खत्म हो जाए तो वो बंद हो जाता है। क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा घटक है जो कोशिका को शक्ति प्रदान करता है? वह है तंतुकणिका। चलिए इसके बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करते हैं। बाह्य तंतुकणिका कला आवरण और अंतस्थ आवरण अंतःकला स्थान के द्वारा पृथक होता है। आंतरिक आवरण मुड़ा हुआ होता है और इसे क्रिस्टई या शिखा कहते हैं। आंतरिक आवरण के इन विशेष मोड़ों के कारण सतह का क्षेत्र भी बढ़ जाता है। आंतरिक आवरण में बंद इस सघन तंतुकणिका सांचे में राइबोसोम्स, डीएनए और विशाल कैल्शियम फॉस्फेट के कण होते हैं। तंतुकणिका के पास उसके स्वयं के डीएनए, आरएनए अणु, राइबोसोम्स और कुछ अन्य अणु होते हैं जो प्रथिनों के संश्लेषण में मदद करते हैं। क्या आपको पता है कि तंतुकणिका में किस जैव रासायनिक प्रक्रिया के कारण ऊर्जा निर्माण होती है? ये वो प्रमुख स्थान होता है जहां पर कोशिकीय श्वसन तथा ऊर्जा का निर्माण होता है। एटीपी अणुओं के रूप में ऊर्जा का संग्रहण भी यहां होता है। सारांश, कोशिका अंगक कोशिकाओं में ही होते हैं और वे अपनी संरचना और कार्य में थोड़े भिन्न होते हैं। कोशिका के सामान्य कार्यान्वयन के लिए उनमें समन्वय होना जरूरी होता है। एक और महत्वपूर्ण संरचना होती है जिन्हें जनुक कहा जाता है। जनुक जीवों की आनुवंशिक इकाई होते हैं। ये एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वंशानुक्रम के लक्षणों को पहुंचाने का कार्य करते हैं।